हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम बात करेंगे SQL की SQL की कमांड्स को जानेंगे, उनके कीवर्ड्स को जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले बात करेंगे SQL है क्या। SQL आपकी एक लैंग्वेज है जो कि हमें अपने डाटाबेस को मैनिपुलेट करने में मदद करती है। अब मैनिपुलेट कहने का मतलब ये है कि चाहे उससे डाटा रिट्रीव करें, स्टोर करें, उससे डाटा फैच करें, उसको चेंज करें, ये सब मैनिपुलेशन में आ जाता है आपका। अब देखिए, हमें पता है कि जब भी हमें कोई कोड चलाना होता है तो हमें प्रोग्रामिंग लैंग्वेज लर्न करनी पड़ती है, चाहे आप पाइथन लर्न करें, सी, सी प्लस प्लस, जावा, ठीक है, बहुत सारी हैं, उससे हमारा काम बनता है, ठीक है। अब किस तरह का सिस्टम है, किस तरह की रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज चूज़ करनी पड़ती है। इसी तरह से आपकी डाटाबेस के हिसाब से आपको एक लैंग्वेज को चूज़ करना पड़ता है। अभी अलग-अलग लैंग्वेज अलग-अलग कंपनियां यूज़ करती हैं, ठीक है, जैसे माई SQL हो गया, पोस्टग्रेस SQL हो गया, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट SQL सर्वर हो गया, ओरेकल डाटाबेस हो गया, SQL लाइट हो गया, ठीक है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्या हैं आपके क्वेरी लैंग्वेज हैं जो कि आपको डाटाबेस को मैनेज करने में मदद करती हैं, ठीक है। मैंने कंपनीज के नेम भी यहाँ मेंशन कर रखे हैं, आप पढ़ सकते हैं, ठीक है, कौन कौन सी कंपनी किस तरह के डाटा को यूज़ करती हैं। उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि डाटाबेस में क्या क्या कीवर्ड्स यूज़ होते हैं, ठीक है। अब देखिए, कुछ स्पेसिफिक कीवर्ड हैं जो यूज़ किए जाते हैं, उनका मतलब क्या है, क्या फंक्शनैलिटी है, वो मैंने यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है। अब देखिए, सारे की बात नहीं करेंगे, कुछ कुछ जो इंपॉर्टेंट की बात करेंगे। जैसे SELECT हो गया, SELECT क्या करता है, रिट्रीव करता है डाटा डाटाबेस में से, ठीक है। कैसे लिखते हैं इसको वो भी समझाऊंगा अभी मैं आपको, ठीक है। अभी आप कीवर्ड्स को ध्यान रखिए क्योंकि कीवर्ड्स आपको पता होने चाहिए, कहीं पर आप देख लें तो पता हो चाहिए कि हाँ की SQL की क्वेरी लिखी हुई है। ये फ्रॉम, फ्रॉम मतलब ये आपको बताएगा कि कौन सी टेबल से उठाना है, ठीक है। ये select data from this table, select data from that table, ठीक है। वेयर, अब ये वेयर में क्या होता है, आपकी कंडीशंस आ जाती हैं, ठीक हो गया। वेयर में क्या आती है, आपकी एक कंडीशन है, जैसे आपकी इफ की इफ की कंडीशन होती है, इफ एल्स की कंडीशन, वैसे इफ एल्स की कंडीशन नहीं होती, वेयर आपकी इफ की कंडीशन होती है कि अगर ऐसा है तो, ठीक है, वहां पर जहां पर ऐसा है वहां से उठाओ, ऐसा इस तरीके से बोलता है ये वेयर, ठीक है। इंसर्ट का मतलब आपको समझ में आएगा, डाटा को इंसर्ट करना है जब। अपडेट का मतलब भी आपको समझ में आएगा, डिलीट, क्रिएट, ऑल्टर का मतलब चेंज करना, ड्रॉप मतलब डिलीट करना हो गया, ठीक है। और ज्वाइन, ज्वाइन आपको बता चुका हूँ इससे पहले वाली दो तीन वीडियो में कि ज्वाइन क्या होता है, कितने टाइप के होते हैं, inner join, outer join, left join, right join, ठीक है। ये चारों ज्वाइन के बारे में बता चुका हूँ विद एग्जाम्पल। तो अगर आपने नहीं देखी है वीडियो, देख लीजिएगा वीडियो, ठीक है। फिर आता है आपका ऑन ग्रुप बाय। ये थोड़ा एडवांस लेवल का SQL की क्वेरीज आ जाती हैं, जिसमें हमें और एडवांस लेवल से हम लोग क्या करते हैं, अपने जो आउटपुट है उसको फिल्टर आउट करते हैं, ठीक है, कि अगर ग्रुप बाय किस ग्रुप के हिसाब से चाहिए, ठीक है, हैविंग ऑर्डर बाय, ये थोड़े एडवांस लेवल का, ये बाद में हम लोग बात करेंगे। अब जैसे अगर असेंडिंग ऑर्डर में, डिसेंडिंग ऑर्डर में चाहिए, हर एक डाटा अलग चाहिए, यूनिक डाटा चाहिए, तो डिस्टिंक्ट का यूज़ करते हैं। काउंट क्या करता है, नंबर ऑफ अकेरेंस को काउंट करेगा कि कौन कितनी बार आया, पाँच बार आया, दस बार आया, पचास बार आया। मैक्सिमम क्या करेगा, मैक्सिमम वैल्यू देगा कॉलम में से उठा के। मिनिमम क्या देगा, मिनिमम वैल्यू देगा, एवरेज, सम, ठीक है, अलग अलग तरह के यहाँ पर मैथमेटिकल ऑपरेशन भी आप लगा सकते हैं। इसके साथ और ऑपरेशंस भी होते हैं, ठीक है, और कीवर्ड्स जैसे एंड हो गया, ठीक है, और हो गया, ठीक है, इस तरह के कीवर्ड को भी हम लोग यूज़ करते हैं। अब एंड कीवर्ड क्या होता है और कीवर्ड क्या होता है, ये हम आने वाली वीडियो में सीखेंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, देख लेते हैं SQL की कमांड्स कुछ कुछ देख लेते हैं ताकि आप थोड़े से फेमिलियर हो जाएं, फिर हमको समझाएंगे आपको किस तरह से क्या कौन सी चीज़ क्या कर रही है। अब देखिए डाटा में मैं क्या करूँगा, इस कमांड्स को अप्लाई करूँगा, इन कमांड्स को। अभी क्या कह रही है, SELECT, SELECT करना है, क्या कराना है, SELECT एस्ट्रिक। अब एस्ट्रिक क्या दिखाता है, एस्ट्रिक ये बताता है कि ऑल डाटा, सारा डाटा, सारा डाटा मतलब सारी कॉलम्स, ऑल कॉलम्स, कॉलम जितने होंगे सब आएंगे। यहाँ पर कितने कॉलम है, तीन, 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 छः, सात, आठ, आठ के आठ कॉलम आएंगे आपके यहाँ पर, सारे आएंगे यहाँ पर, ठीक है। एज भी आएगी, जेंडर भी आएगा, ग्रेड भी आएंगे, मार्क भी आएंगे, मार्क टू भी आएंगे, मार्क थ्री भी आएंगे, सारे मार्क्स आएंगे, सारी इन्फॉर्मेशन आएगी। तो यहाँ पर जो टेबल बनेगी वो क्या होगी, इसी की कॉपी होगी सेम, ठीक है, इसकी क्या होगी, सेम कॉपी होगी जो आउटपुट में आपको दिखेगी। अब मैं कह रहा हूँ SELECT स्टूडेंट नेम। अब ये क्या करेगा, ये सिर्फ स्टूडेंट नेम को SELECT करेगा, कॉमा एज को SELECT करेगा, कॉमा जेंडर को SELECT करेगा, फ्रॉम स्टूडेंट। अब ये स्टूडेंट क्या है, ये टेबल का नेम है। आप क्या करते हैं, सबसे पहले SELECT लिखते हैं, ठीक है, फिर आप कॉलम के नेम बताते हैं। जैसे कॉलम का नेम मैंने स्टूडेंट का नेम बताया, एज बताया, जेंडर बताया, मैंने तीन कॉलम के नेम बताए। अब ये कॉलम के नेम कौन सी टेबल में से हैं, पचासों टेबल होंगी, स्टूडेंट होगा, एम्प्लॉय होगा, डिपार्टमेंट आईडी होगी, डिपार्टमेंट होगा, ठीक है। तो वहाँ पर से आपको बताना पड़ेगा कि कौन सी टेबल, तो आपका टेबल का नेम यहाँ पर लिखना पड़ेगा। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, सबसे पहले आपने लिखा SELECT, SELECT क्या, SELECT यहाँ पर लिखना आपको कॉलम्स के नेम, फिर आएगा आपका फ्रॉम, फिर आपका आएगा टेबल, टेबल का नेम, कि आपके टेबल का नेम क्या है, ठीक है। ये आपका सिंटैक्स होता है, ठीक है। अब कौन सा किस ऑर्डर में आता है वो हम धीरे धीरे सीखेंगे। अभी सिर्फ स्टार्टिंग की इंट्रोडक्शन की क्लास है, इसलिए मैं थोड़ा सा बेसिक रख रहा हूँ, थोड़ा सिंपल रख रहा हूँ, एक आपको आइडिया मिल जाए कि हाँ इतना टफ नहीं है, आसान है। इसके बाद वाला देखिए, इसमें क्या लिखा हुआ है, आपको समझने की कोशिश कीजिए, asterisk select asterisk from student where age is twenty one. तो ये यहाँ पर क्या कह रहा है, देखिए, इस SELECT करो सारी की सारी कॉलम, सारे के सारे कॉलम आपके आने चाहिए फ्रॉम इसमें से कौन से टेबल में से, स्टूडेंट टेबल में से, जहाँ पर वेयर मतलब जहाँ पर एज क्या हो 21 से ज़्यादा हो। तो यहाँ पर कहाँ कहाँ पर 21 से एज ज़्यादा है, यहाँ पर एज 21 से ज़्यादा पूछी गई है, 21 नहीं पूछी गई है, तो ये वाला डाटा नहीं आएगा, ठीक है, ये वाला डाटा नहीं आएगा। ये कौन कौन सा आएगा, 22 वाला आएगा, 23 वाला आएगा, 20 वाला नहीं आएगा, 22 वाला भी आएगा, 21 वाला भी नहीं आएगा, और ये आपका डाटा आएगा, ये नहीं आएगा, ये आएगा और ये भी नहीं आएगा। तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच आपकी रोज आएंगी, ठीक है, और सारी कॉलम्स आएंगे, स्टूडेंट की आईडी भी आएगी, नेम भी आएगा, एज भी आएगा, जेंडर भी आएगा, ग्रेड भी आएगा, mark one, mark two, mark three तीनों आएंगे। और इसके आंसर मैंने नीचे लिखे हुए हैं, यहाँ पर देखिए, पहले का आंसर ये है, जब यहाँ पर लिखवाया तो कितने आए, सिर्फ चार ही कॉलम आए। यहाँ पर एज देखिए ट्वेंटी वन से ज़्यादा है, यहाँ पर ट्वेंटी टू है, यहाँ ट्वेंटी थ्री है, ट्वेंटी टू है, ट्वेंटी थ्री है, ठीक है। और कॉलम क्या है, सारे के सारे आए, सारे के सारे क्यों आए, क्योंकि हमारा एस्ट्रिक लगा हुआ है। अगर यहाँ पर स्पेसिफिक होता स्टूडेंट का नेम ही चाहिए या जेंडर ही चाहिए, तो यहाँ पर सिर्फ दो ही आपके क्या होते, कॉलम आते, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या बताएंगे, SELECT के बाद क्या बताएंगे, कॉलम के नेम बताएंगे।
ठीक हो गया। अभी इसके बाद क्या कह रहा है, तो यहाँ पर क्या कह रहा है, SELECT स्टूडेंट का नेम, स्टूडेंट का नेम SELECT करो, एज SELECT करो, ग्रेड SELECT करो, कहाँ में SELECT करें, जो टेबल का नेम स्टूडेंट है वहाँ से SELECT करो, और किस बेसिस पे SELECT करें, कौन सी कंडीशन है जहाँ पर जेंडर फीमेल हो एंड जेंडर ए हो। अब एंड वाली कंडीशन क्या किस तरह से काम करती है ये समझते हैं, ठीक है। नोट्स बना लीजिएगा, ठीक है। एंड समझते हैं सबसे पहले, एंड और और दोनों समझा देता हूँ मैं आपको। एंड का मतलब ये होता है कि अगर एक कंडीशन हमारे सी वन दिया मैंने, एक कंडीशन है सी टू, अगर पहली कंडीशन ट्रू है दूसरी कंडीशन भी ट्रू है, पहली कंडीशन ट्रू हो गई दूसरी कंडीशन फॉल्स हो गई, मतलब मान लीजिए पहली कंडीशन क्या है हमारे केस में कि ये फीमेल है, कि हाँ ठीक है फीमेल तो है लेकिन उसका जो ग्रेड है वो भी आपका ए है, ये दोनों कंडीशन ट्रू बता रहा है। इस केस में क्या है, फीमेल तो है लेकिन ग्रेड क्या है, बी है, तो ये कंडीशन क्या हो गई, फॉल्स हो गई। ये चीज़ समझ में आई, ठीक है। अब देखिए ये कंडीशन मैं यहाँ पर फॉल्स ले रहा हूँ कि पहली कंडीशन फीमेल नहीं है, फीमेल नहीं है और यहाँ पर ग्रेड भी ए नहीं है, दोनों ही कंडीशन फॉल्स आ गई। और एक कंडीशन फॉल्स है और दूसरी कंडीशन ट्रू है, मतलब ग्रेड तो ए है लेकिन ये फीमेल नहीं है, मतलब मेल है, ठीक है, यहाँ पर ये मेल है। तो इस केस में आउटपुट क्या आएगा, आउटपुट कहने का मतलब है कि क्या हम इसको रखेंगे उस रो को जिस रो में फीमेल भी है और ए भी है, क्या उस रो को रखेंगे? अगर ट्रू आता है तो रखेंगे, मतलब अगर फॉल्स आता है नहीं रखेंगे। अब देखिए फॉल्स कैसे आएगा, अगर देखिए एंड की कंडीशन लगी है, अगर एंड की कंडीशन में क्या कहता है कि एंड की कंडीशन में दोनों ही कंडीशन आपकी ट्रू होनी चाहिए तभी ट्रू आएगा। मैंने क्या कहा, both condition should be true, both या फिर इससे ज़्यादा। यहाँ तो हमारे पास दो ही कंडीशन है, मान लीजिए एक और कंडीशन होती और तीनों एंड से जुड़ी होती तो उस केस में तीनों ही कंडीशन ट्रू होनी चाहिए। मतलब अगर एक सी वन कंडीशन है, सी टू कंडीशन है और सी थ्री कंडीशन है, ये ट्रू है, ये ट्रू है, ये ट्रू है, जब ये तीनों ही ट्रू होंगे तभी यहाँ पर ट्रू आएगा, मतलब तभी ये SELECT होगा वरना नहीं SELECT होगा। अगर दो में ट्रू है एक में फॉल्स है, ठीक है, दो में ट्रू है एक में फॉल्स है, तब भी ये SELECT नहीं होगा, नहीं होगा। तो कौन सी कंडीशन में, जब आपके सबकी सब कंडीशन, जितनी कंडीशन दी गई हैं दोनों की दोनों ट्रू होती हैं, तीनों की तीनों ट्रू होती हैं, दस की दस ट्रू होती हैं, तभी आपका सिलेक्शन होगा। तो हमारे केस में दोनों की दोनों ट्रू थी तो ट्रू हुआ, मतलब सिलेक्शन होगा, ठीक है। यहाँ पर फॉल्स है एक में तो नहीं होगा, यहाँ पर सिलेक्शन नहीं होगा और यहाँ पर भी सिलेक्शन नहीं होगा, मतलब यहाँ भी फॉल्स, यहाँ भी फॉल्स और यहाँ भी फॉल्स, तीनों जगह फॉल्स आएगा, ठीक है। अगर तीन कंडीशन है तो यहाँ ट्रू आएगा, मतलब यहाँ SELECT होगा, ठीक है, और यहाँ फॉल्स आएगा, यहाँ भी फॉल्स आएगा। ये चीज़ समझ गए, एंड को समझ गए ना आप, आ, आपने नोट कर लिया होगा इसको। अब मैं क्या करता हूँ, इसके साथ साथ और की कंडीशन भी आपको समझा देता हूँ कि और कंडीशन क्या होती है। अब देखिए इसको मैं डिलीट कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ से इसको ध्यान से उतार लीजिएगा। और कंडीशन क्या कहती है, और कंडीशन आपकी यही कहेगी कि दोनों में से एक भी चल जाए तो मैं मान लूँगा, ठीक है। If any one of the condition is true, अगर एक भी कंडीशन ट्रू हो जाती है, मान लीजिए हमारे पास दो कंडीशन है सी वन सी टू, यहाँ पर ट्रू है, यहाँ पर फॉल्स है, यहाँ पर फॉल्स है, यहाँ पर ट्रू है, यहाँ पर भी फॉल्स है, यहाँ पर भी फॉल्स है, यहाँ पर ट्रू है, यहाँ पर भी ट्रू है। तो किस किस कंडीशन में ये ट्रू देगा, मतलब किस किस कंडीशन में आपका आउटपुट सिलेक्ट हो सकता है। मान लीजिए यहाँ एंड की जगह और लिखा होता तो इस केस में क्या होता, ये फीमेल है, ये कंडीशन ट्रू है, ठीक है, और इसका ग्रेड ए नहीं बी है, मतलब कंडीशन फॉल्स हो गई। ये फीमेल नहीं है, ये मेल है, ये जो ग्रेड है वो ए है, ठीक है, और ये आपका मेल है, ये आपका फीमेल है, ये कंडीशन, ये आपका जो ग्रेड है वो बी ग्रेड है और ये ए ग्रेड है, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, कंडीशन क्या ट्रू होगी, नहीं होगी, सिलेक्शन होगा, नहीं होगा। तो पहले मैं देखिए मैंने आपसे क्या कहा, if any one of the condition is true, अगर एक भी कंडीशन ट्रू हो जाती है तो आउटपुट आपका ट्रू आएगा, तो मतलब ये ट्रू आएगा मतलब ये सिलेक्ट होगा। सिलेक्ट होने का मतलब क्या है कि आउटपुट में जनरेट होकर आएगा इसका आउटपुट। पहली कंडीशन फॉल्स है, ये ट्रू है, कोई फर्क नहीं पड़ता, एक तो ट्रू है, हाँ ट्रू है, तो ये भी ट्रू होगा और ये सेलेक्ट हो जाएगा। अब ये दोनों फॉल्स हैं तो यहाँ पर ये सिलेक्शन नहीं होगा, मतलब ये क्या है, फॉल्स है कंडीशन, दोनों कंडीशन फॉल्स हो गई तो फॉल्स हो जाएगा, दोनों ही ट्रू हैं, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, ये ट्रू होगा, इसको ट्रू होगा, ठीक है, ठीक है, ये चीज़ समझ गए। एंड क्या करता है, एंड ये आपका कंफर्म करेगा कि दोनों ही कंडीशन या फिर जितनी कंडीशन एंड से जुड़ी हैं सबके सब ट्रू हों। लेकिन और क्या करता है, चलो एक भी कंडीशन अगर ट्रू हो गई तो मैं ट्रू मान लूंगा उसको, अगर दोनों ही कंडीशन फॉल्स हो जाती है तभी फॉल्स होगा, ठीक है। तो आप इसको अलग लैंग्वेज में लिख सकते हैं, if both condition are false या all all condition are false, तभी मैं क्या करूंगा, फॉल्स दूंगा, वरना मैं ट्रू दे दूंगा। ये चीज़ समझ गए, ये तभी फॉल्स देगा जब दोनों ही कंडीशन फॉल्स होंगी, ठीक हो गया। अब इससे आउटपुट किस तरह का आएगा, ठीक है, नोट कर लीजिएगा इसको, मैं डिलीट कर दे रहा हूँ यहाँ से। अब देखिए ये क्या कह रहे हैं कि स्टूडेंट का नेम निकालो, नेम निकालो, एज निकालो, जेंडर निकालो स्टूडेंट टेबल में से, जहाँ पर जेंडर फीमेल हो और ग्रेड ए हो, तो आप मुझे बताइए कौन कौन सा आउटपुट आएगा। सबसे पहले ये देखिए कि यहाँ पर जेंडर फीमेल और ग्रेड ए दोनों में कंडीशन ट्रू किसमें हो रही है। फीमेल है, ग्रेड ए है तो मतलब आएगा, मेल है नहीं आएगा, एक भी कंडीशन गलत होगी सीधे गलत हो जाएगा, मेल है नहीं आएगा, फीमेल है हाँ है, लेकिन यहाँ पर क्या है, ग्रेड ए नहीं है, सी है, तो ये नहीं आएगा। यहाँ पर फीमेल और ग्रेड ए है तो आएगा, मेल है बी है, मेल में नहीं आएगा, पहले तो मेल में ऑफ हो जाएगा ये, ठीक है। और यहाँ पर फीमेल, फीमेल है लेकिन ग्रेड क्या है, सी है, ए नहीं है, तो ये भी नहीं आएगा। मेल है नहीं आएगा, फीमेल है आएगा और ए भी है तो आएगा, ठीक है, मेल है नहीं आएगा। तो एक दो तीन, सिर्फ तीन ही आउटपुट जनरेट होकर आ रहे हैं। कौन कौन से जनरेट होकर आ रहे हैं, तो ये आपके तीन आउटपुट आ रहे हैं, तीनों के ग्रेड क्या है, ए है और एज twenty two, twenty two, twenty two है, ठीक है, एज भी सेम है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से आउटपुट जनरेट होकर आ रहा है। अब इसके बाद वाली कंडीशन देखें तो बा-, बाद वाली कंडीशन काफ़ी आसान है कि सेलेक्ट करो सारे बच्चे जहाँ जिनकी एज 22 के बराबर है, यहाँ इक्वल टू पूछा गया तो 22 के बराबर है। यहाँ पर जेंडर पूछा गया कि फीमेल होना चाहिए, ठीक है, सारे एट्रीब्यूट आएंगे, सारे कॉलम्स आएंगे। यहाँ पर ग्रेड पूछा गया कि बी हो, सारे कॉलम्स आएंगे। यहाँ पर फिर से एंड की कंडीशन लगी, एंड की कंडीशन का मतलब क्या है कि यहाँ पर क्या होगा, मेल तो होने ही चाहिए और एज 21 या 21 से ज़्यादा भी हो सकती है। तो यहाँ पर देखिए ग्रेटर देन इक्वल टू लगा है। ग्रेटर देन इक्वल टू का मतलब क्या होता है कि एज 21 से ज़्यादा भी हो सकती है और 21 भी हो सकती है। अगर 21 होगा तब भी एक्सेप्ट कर लेंगे, 22 होगा तब भी एक्सेप्ट कर लेंगे, मतलब 21 से ज़्यादा होगा तो सारी कंडीशन में एक्सेप्ट हो जाएगा। 23, 24, 25, 26 और 21 होगा तब भी एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। जब यहाँ पर लिखा हुआ था ग्रेटर देन तो सिर्फ 21 के बाद वाला ही एक्सेप्ट कर रहा था, जैसे 22, 23, 24, लेकिन यहाँ पर क्या है इक्वल टू भी लगा हुआ है तो 21 को भी ये एक्सेप्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये कंडीशन जो लिखी हुई है नॉट की लिखी हुई है कि नॉट एलिस, ये सिलेक्ट करो सारे कॉलम्स के नेम जहाँ पर स्टूडेंट, जहाँ पर स्टूडेंट का नेम एलिस ना हो, यहाँ पर नॉट, ये नॉट की कंडीशन कैसे लिखते हैं, इस तरह से लिखा जाता है यहाँ पर SQL में, ठीक है। लेस देन और ग्रेटर देन दोनों साइन के साथ एक साथ यूज किया जाता है। अभी ग्रेटर देन का साइन लगा हुआ है मार्क जिसमें एट्टी वन, एट्टी से ज़्यादा हो। और देखिए इसके बाद आया यहाँ पर बिटवीन वाला कमांड, यहाँ पर क्या कह रहा है एज जहाँ पर किसके बीच में हो, 20 और 22 के बीच में। तो यहाँ पर आप ये ध्यान रखेंगे कि 20 और 22 आपका इंक्लूड होगा, यहाँ पर 20 भी आएगा, 21 वाली एज भी आएगी और 22 वाली एज भी आएगी, यहाँ पर तीनों ही आएंगे, ठीक है। अब ये समझ सकते हैं कि 20 वाला एज को भी लेगा, 21 वाले एज को भी लेगा या 22 वाली एज को भी ये ले लेगा। इसके बाद वाली कमांड क्या कह रहा है कि सेलेक्ट करो स्टूडेंट वेयर ग्रेड, यहाँ पर ग्रेड इन, इन मतलब उसमें हो, यहाँ पर ग्रेड क्या हो, ए वन हो बी हो। यहाँ पर आपको मल्टीपल कंडीशन लिखानी होती है, वहाँ पर आप ऐसे कर सकते हैं, जैसे ग्रेड आपका ए बी सी हो या फिर ए बी सी डी हो, ए बी सी, आप डी वाले नहीं लेना चाहते ई, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं सिंगल कोटेशन के अंदर ए बी सी और ई, तो आपके ए बी सी और ई वाले कंडीशन आएंगे, ठीक है। तो आउटपुट में क्या आएगा, वो सारी कॉलम्स आएंगे जहाँ पर जिनके भी ग्रेड ए और बी इन दोनों में से एक में भी आ रखे हों। अगर ए किसी आया हो वो भी तब भी आएगा, बी किसी आया हो तब भी आएगा, ठीक है। तो चेक कर लेंगे आंसर। तो यहाँ पर देखिए जितने भी ग्रेड आए होंगे, ठीक है, वो ए या बी दोनों में से किसी एक के आए होंगे, ठीक है। इसके बाद देखिए ये पूछ रहा है हमसे कि सिलेक्ट करना है हमें। यहाँ पर देखिए और की कंडीशन लग गई है, और की कंडीशन में क्या होता है मैंने आपको पहले ही बता चुका है, दोनों में से एक भी कंडीशन अगर ट्रू होगी, अगर मेल होगा तब भी आ जाएगा, ग्रेड ए होगा तब भी आ जाएगा। तो चेक कर लेते हैं कि मेल और ग्रेड ए किस किस में है। तो आप इसको ऐसे कर सकते हैं, देखिए अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आता तो सबसे पहले देखिए मेल किस किस में है, मेल इसमें है तो ये आएगा, मेल इसमें है तो आएगा, मेल इसमें तो आएगा, मेल इसमें है तो आएगा। अब ग्रेड ए चाहिए था ना, तो ए ग्रेड कहाँ है, यहाँ पर भी ए ग्रेड है और यहाँ पर भी ए ग्रेड है और आपका यहाँ पर भी ए ग्रेड है। तो यहाँ पर 1 2 3 4 5 8, तो टोटल 8 ग्रेड यहाँ पर, यहाँ पर टोटल कॉलम कितने आएंगे, 8 आएंगे। तो ये सब आउटपुट में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए और की कंडीशन लगी है, देखिए फीमेल है लेकिन ग्रेड ए है, दोनों में से एक कंडीशन ट्रू हुई, हाँ ट्रू हुई। यहाँ पर मेल है, पहली ट्रू, पहले वाली कंडीशन ट्रू हो गई, ठीक है, तो आउटपुट आएगा। ये कंडीशन ट्रू हो गई, एक कंडीशन ट्रू हो गई तो यहाँ पर आउटपुट आएगा। देखिए ये कंडीशन फॉल्स है ग्रेड वाली, लेकिन तब भी आउटपुट आएगा। क्यों? क्योंकि आपको बताया था मैंने कि जब दोनों ही फॉल्स होंगे तभी आपका फॉल्स आएगा, मतलब वो सिलेक्ट नहीं होगा, ठीक है। अगर एक भी ट्रू हो गया, पहला ट्रू हो गया दूसरा फॉल्स, तब भी सिलेक्ट हो जाएगा, पहला फॉल्स है दूसरा ट्रू है तब भी सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ऐसी हो रहा है, पहला ट्रू है लेकिन दूसरा फॉल्स है। यहाँ पर देखिए पहला आपका क्या है, फॉल्स है, दूसरा ट्रू है, तब भी आपको सिलेक्शन में आ रखा है। देखिए यहाँ पर भी देखिए मेल है लेकिन ग्रेड नहीं है, मेल है लेकिन ग्रेड नहीं है, फीमेल है और फीमेल मेल नहीं है और मेल, मेल नहीं है और ग्रेड इवन है, तो एक कंडीशन ट्रू हुई तो आ गया आउटपुट में, ठीक है। तो और में अगर एक भी कंडीशन ट्रू हो जाती है तो आपको आउटपुट में आ जाता है, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पर लास्ट वाली कंडीशन क्या दे रखी है, लास्ट वाली कंडीशन देखें तो लास्ट वाली कंडीशन कह रही है कि जब मार्क्स क्या होने चाहिए, सेवेंटी से कम होने चाहिए और या फिर सेवेंटी मार्क्स टू सेवेंटी से कम होने चाहिए या फिर मार्क्स सेवेंटी थ्री में से कम होने चाहिए। तो और की कंडीशन लगी है, या इन तीनों में से एक भी अगर ट्रू हो गया तो ट्रू आ जाएगा। तो सेवेंटी से कम एक भी नहीं है मार्क वन में, नहीं है, यहाँ पर है सिक्सटी फाइव वाला कम है सेवेंटी से, और आपका हाँ सिक्सटी फाइव सिर्फ ये कम है, और दूसरा यहाँ पर मार्क टू में कोई सेवन सेवेंटी से कम है, सेवेंटी से कम कोई नहीं है, नहीं है, और यहाँ पर सेवेंटी से कम ये है सिक्सटी एट मार्क थ्री वाला, ठीक है। तो यहाँ पर एक कंडीशन ट्रू होगी तो ये तो पक्का आएगा, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पर ये भी आपका क्या होता है सिक्सटी टू होता तो ये भी आपका आता, ठीक है। और यहाँ पर मान लीजिए ये आपका सिक्सटी टू होता तो ये भी आपका पक्का आता, तो तीन रो आ जाती है आपकी, ठीक है। लेकिन हमारे केस में ऐसा नहीं है, सिर्फ एक ही रो है, ठीक है। यहाँ पर ये सिलेक्ट हो रही है तो इसलिए हमारा आउटपुट जो है उसमें एक ही सिलेक्शन आएगा, ठीक हो गया, आप देख सकते हैं आउटपुट में, ठीक है। तो ये सिर्फ बेसिक था अभी, ठीक है। सिलेक्शन के बारे में हमने बात की, ठीक है, किस तरह से टेबल क्रिएट होगी वो हम नेक्स्ट वाली वीडियो में बात करेंगे, क्या क्या डेटा टाइप होते हैं वो भी नेक्स्ट वाली वीडियो में बात करेंगे, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you watching, good bye, take care.